नमस्कार दोस्तों आप देख रहें मुबाइल यूज 24 और मैं हूरूबी नेगी और वक्त हो चुका है मिड्डे न्यूज का और मिड्डे न्यूज की जो सबसे ताजा ख़बर आ रही है वो है और मिड्डे की सबसे ताजा ख़बर भारतिय रिजर्व बैंक को लेकर है जहां आरबियाई निमोधी सरकार के लिए अच्छे संकेत देते हुए कहा कि निवेश मामले में देश की अर्थ व्यवस्ता अच्छा पर दर्शिन कर रही है नौकरियों के अफसर पैदा करने वाले मध्यावम लगू उद्धोगों में भी निवेश बड़ा है आपको बता दे की केंदर सरकार आने वाले दिनों में इन आकड़ों का हवाला दे कर जी एस्टी और नोडबंदी की वजह से हुए नुकसान के आरोपों को खारिज करने के लिए उनके खिलाफ गुरुगराम के जमीन सौदे में अनिय मित्ताओं के आरोप लगा कर मामला दर्स करवाया गया है और मिड़े की अगली ताज़ा ख़बर मालदीप से है जहां अब तक मालदीप अपनी जरूरुतें काफी हद तक भारत के सहीयोग से पूरा करता था लेकिन अब मालदीप ने चीन से हाथ मिला लिया है मालदीप ने चीन की मदद से एक फ्लाइओवर बनवाया है जिससे भारत नाराज है और अपना विरोध भी जताया है और मिड़े की अगली ताजा खबर तेलांगना से है जहां तेलांगना में आज टी आरेस की महारेली होने जा रही है खबर है कि इस रेली में सीम चंदर शेखर राव विधान सभाभंग करने की गोशना कर सकते हैं और मिड़े के अगली ताज़ा खबर दिल्ली से है जहां आज दिल्ली अंसियार में आज सुभा से ही जमा जम बारिश ने लोगों का संडे सुहाना बना दिया है वैसे तो आज छुट्टी के कारण सडकों पर ज्यादा ट्राफिक नहीं था परन्तु लोग घूमने के मकसद से निकले और उन्हें काफी परिशानी का सामना करना पड़ा और मिड़ी के गली तासक अब रास्ट पुरुसकार को लेकर है जहां यूपी ये शाशनकाल में दिल्ली के लुटियन शेत्र में पद्ध पुरुसकारों के लिए खूब पैरवी होती थी जिसे मोधी सरकार ने परतिबंद लगा दिया और अब भारत आजाद में पहली बार है कि उन पुरुसकारों के लिए राज्यों से स्रेश्ट टीचरों के नाम प्राप्त करने की परिकरिया को बंद कर दिया गया है मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जाविडगर ने फैसला किया कि भारत भर से स्रेश्ट अध्यापकों के आवेदन सीधे ऑनलाइन आमंतित किया जाएं शर्ट केवल यह थी कि राष्ट प्रुसकार पाप्त करने वाले अध्यापक ने सिक्षा शेत्र में आसाधारन योगदान दिया हो या कोई नया काम किया हो और मिड़े के अगली ताजा खबर दिल्ली से है जहां प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी नेशनिवार को कहा कि उनके पास विधायक बनने से पहले तक कोई ओपरिशनल खाता नहीं था और मिड़े की अगली ताजा खबर राजस्थान से है जहां राजस्थान गौरव यात्रा में सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजामों के बाउजूद राजस्थान की मुख्य मंत्री वसुंद्रा राजे को बाड मेर में आयोजित एक जनसभा में काले जंडे दिखाए गई हाला के बाद में पुलिस ने इन लोगों को पकड़ लिया और इन्हें सभास्तल से बाहर ले गई और मिड़े की अगली ताज़क अबर दिल्ली से है जहां उप्रास्ट्रुपती वैंक्या नाइडू की किताब के विमोचन के अवसर पर आज प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने इशारों ही इशारों में विपक शोहर खास्तोर से कांग्रेस पर तंज कसा उन्होंने कहा कि सदन जब ठीक से चलता है तो चेयर पर कौन बैठा है उसमें क्या शमता है इस पर लोगों का ध्यान नहीं जाता है लेकिन जब सदन नहीं चलता है तो चेयर पर जो व्यक्ती होता है उसी पर ध्यान रहता है वह कैसे अनुशाशन ला सकते हैं और इसी गेम में 67 साल के इतिहास में सर्वस्रेश्ट प्रदशिन करने के बाउजूद भारत टॉफ फाइव में जगह बनाने में नाकाम ही रहा। बता दे कि भारत ने एशिन गेम्स में अब तक 69 पदक जीते हैं जो पिछली बार की तुलना में ज्यादा हैं। तो ये थे मिड़े की ताजा खबरे और ऐसी ही खबरों से अबडेट रहने के लिए अब हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही दिएगे सब्सक्राइब बटन के साथ जो नोटिफिकेशन डेल है उसे भी दबा दीजिए ताकि आप भी रह सकें देश और दुनिया की तमाम खबरों से अबडेट।